हेलो फ्रेंड्स, मैं Devendra Arya आपका स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। जैसा कि आपको पता है, हम अपने चैनल के थ्रू क्लास नाइन्थ और टेंथ की इंग्लिश और साइंस के जो है वीडियो आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं। वार्षिक परीक्षा की तैयारी के दृष्टिकोण से इम्पोर्टेंट वीडियो आपके लिए आज का है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, माध्यमिक शिक्षा मंडल मध्य प्रदेश भोपाल, ठीक है, इन्हें आपको क्या किया है, वार्षिक परीक्षा की तैयारी करवाने के लिए सभी विषय के प्रश्न बैंक के जो है M P B S C dot N I C dot in पर जो है उपलब्ध करवाए हैं। तो उसी क्रम में आज का हमारा वीडियो है क्लास टेंथ की साइंस है, जिसका अध्याय छः है जेव प्रक्रम। उसके आज हम वस्तुनिष्ठ प्रश्नों का जो है एक्सप्लेनेशन करेंगे, यानी आपको किस प्रकार से ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आते हैं साइंस में। तो स्टार्ट करते हैं बिना देर किए, चलिए। तो सबसे पहले है आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, वसा को वशी अम्ल में परिवर्तित करता है, यानी जो फैट होता है उसको वशी अम्ल में परिवर्तित करने वाले यहाँ पर एंजाइम का नाम आपसे पूछा है और उस एंजाइम का नाम होता है लाइपेज, ठीक है। अगला क्वेश्चन है इसी में, श्वसन है, श्वसन कौन सी अभिक्रिया है? तो श्वसन, आपने यदि श्वसन तंत्र के बारे में यदि पढ़ा है तो श्वसन जो होता है वह उपचयन अभिक्रिया होती है। उपचयन यानी कि जिसमें ऑक्सीजन का निर्माण होता है, ठीक है, और हाइड्रोजन का ह्रास होता है, उसे उपचयन कहते हैं। और जिस प्रक्रिया में ऑक्सीजन का ह्रास होता है और हाइड्रोजन का निर्माण होता है उसे अपचयन कहा जाता है। तो श्वसन एक उपचयन प्रक्रिया है। आगे बढ़ते हैं, स्वपोषी जीवों के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? यानी जो स्वपोषी जीव होते हैं, यानी अपना भोजन जो स्वयं बनाते हैं, उन उनमें कौन कौन से गुण होते हैं? चार में से कौन सा गुण नहीं होता है, यानी कौन सा कथन असत्य है? तो वे सौर प्रकाश एवं क्लोरोफिल की उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं, तो ये सही है। वे कार्बोहाइड्रेट का संचय स्टार्च में करते हैं, ये भी सही है। वे कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल को जो है अवशोषित करते हैं, उनका भोजन के रूप में उनको लेते हैं, ये भी सही है। वे खाद्य श्रृंखला के प्रथम पोष है ना, पोषक है, ये गलत है, प्रथम पोषक नहीं है, है ना। तो ये वाला इसका आंसर रहेगा फोर। आगे बढ़ते हैं, यदि लार में लार एमाइल एमाइलेज लिखा है, ये मिसप्रिंट हुआ है, यदि लार में लार एमाइलेज का अभाव हो जाए तो मुख गुहा की कौन सी घटना प्रभावित होगी? तो क्या होगा, स्टार्च का शुगर में विघटन या टूटना नहीं होगा, ठीक है। तो जो लार में एमाइलेज एंजाइम पाया जाता है वो स्टार्च का विघटन करता है शुगर में, और यदि वो एंजाइम नहीं पाया जाएगा तो स्टार्च का शुगर में विघटन नहीं हो पाएगा। आमाशय का आंतरिक स्तर कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल से रक्षा निम्न में से किसके द्वारा की जाती है? यानी जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है हमारे आमाशय में, स्टोमैक में, उस हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के कारण आपके स्टोमैक की दीवारों को क्षति ना पहुँचे, उससे उसको कौन बचाता है? म्यूकस बचाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भोजन नली का कौन सा भाग यकृत से पित्तरस प्राप्त करता है? जो यकृत होता है, लीवर होता है, लीवर से पित्तरस निकलता है और पित्तरस कहाँ पे स्टोर होता है? आपने यदि साइंस को अच्छे से पढ़ा है तो वो पित्तरस जो होता है वो क्षुद्रांत यानी कि छोटी आंत में जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। भोजन नली के किस भाग में भोजन का पूर्ण पाचन होता है? तो भोजन नली की क्षुद्रांत में यानी छोटी आंत में भोजन का पूर्ण पाचन होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन एट है, चावल के पानी में कुछ बूंदें आयोडीन विलयन की डाली जाए तो विलयन का रंग नीला काला हो जाता है। इससे प्रदर्शित होता है कि चावल के पानी में क्या उपस्थित होता है? मंड यानी कि स्टार्च उपस्थित होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नाइन है आपका, हृदय के अंदर उसके संकुचन के समय रक्त को वापस लौटने से कौन रोकता है? यानी जो हार्ट आपके ब्लड को पंप करता है और शरीर के विभिन्न भागों में पहुंचाता है, तो वो जिन नलिकाओं में बहता है, धमनी और शिरा में बहता है, तो वो वापस हृदय के वाल्व में ना, हृदय में ना आ जाए, इसके लिए उसमें जो वाल्व लगे होते हैं वो वाल्व क्या करते हैं, उसको रोक के रखते हैं। आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन है हमारा टेन, मांसपेशियों में ऑक्सीजन की कमी प्राय क्रिकेट खिलाड़ियों के पैरों में जकड़न का कारण बनती है, निम्न के परिणाम स्वरूप होता है। यानी जो क्रिकेट के खिलाड़ी होते हैं उनकी मांसपेशियों में कई बार खिंचाव हो जाता है। उस खिंचाव का कारण ये होता है कि जो पायरुवेट है वह एथेनॉल में परिवर्तित हो जाता है। तो इसका पहला वाला आएगा। क्वेश्चन इलेवन है आपका। क्वेश्चन इलेवन में आपको क्या करना है, इनके सही क्रम में इनको व्यवस्थित करना है। तो सही क्रम देखते हैं। पित्तरस जो होता है वो पित्ताशय में बनता है, ठीक है, तो एक लिख देते हैं इसके आगे। ट्रिप्सिन, जो ट्रिप्सिन एंजाइम है वो ट्रिप्सिन एंजाइम क्या करता है, प्रोटीन के पाचन में सहायक होता है, तो यहाँ पर दो लिख देते हैं। तो देखिए पेप्सिन जो होता है वो पेप्सिन प्रोटीन को पेप्टोन में बदलता है, ट्रिप्सिन पेप्टोन को पेप्टाइन में बदलता है, और इरिप्सिन जो होता है वो पेप्टाइन को अमीनो एसिड में बदलता है। तो ये जो ट्रिप्सिन है प्रोटीन से संबंधित है। यकृत यानी जो आपका लीवर है वो लीवर क्या करता है, यूरिया का निर्माण करता है। थर्ड लिखेंगे। लाइपेज क्या होता है, लाइपेज वसा को वसीय अम्ल में बदल देता है, और इंसुलिन जो होता है वो अग्नाशय से स्रावित होता है। ठीक है, तो इस प्रकार आपकी ये जोड़ी हो गई। अब आपको क्या करना है, एक शब्द में उत्तर देना है कि क्वेश्चन बारहवां जो आपका है वो प्रोटीन के रूप में अवशोषित होता है। तो प्रोटीन जो होता है वो अमीनो अम्ल है ना, प्रोटीन जो होता है वह अमीनो अम्ल के रूप में क्या लिखेंगे हम, अमीनो अम्ल के रूप में अवशोषित होता है। अगला है कोशिका का ऊर्जा घर कहलाता है, सभी को पता है, सिंपल सा क्वेश्चन है। कोशिका का ऊर्जा घर माइटोकॉन्ड्रिया कहलाता है। क्या लिखे हैं, माइटोकॉन्ड्रिया ठीक है, कहलाता है। कोशिका का ऊर्जा घर माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। आगे बढ़ते हुए सभी प्रक्रम जो सम्मिलित रूप से अनुरक्षण का कार्य करते हैं वो कौन से प्रक्रम कहलाते हैं? जैव प्रक्रम कहलाते हैं। प्रश्न पंद्रहवा है, पादप में फ्लोएम जो होता है वो किसके लिए उत्तरदायी होता है? तो जो जाइलम होता है वो पानी और खनिज लवण के लिए उत्तरदायी होता है संवहन के लिए, और जो फ्लोएम होता है वह खाद्य पदार्थ यानी कि भोजन के संवहन के लिए उत्तरदायी होता है। ठीक है, प्रश्न सोलहवा है, वृक्क द्वारा उत्सर्जित पदार्थ है। वृक्क यानी जो आपकी किडनी है वो कौन सा पदार्थ उत्सर्जित करती है? तो जो हमारा वृक्क है वह क्या उत्सर्जित करती है? यूरिया। ठीक है, क्या करती है? यूरिया। आगे बढ़िए, प्रश्न सत्रहवा है, ज़्यादातर पेड़ पौधे नाइट्रोजन का अवशोषण किस रूप में करते हैं? तो पेड़ पौधे नाइट्रोजन का अवशोषण नाइट्रेट के रूप में करते हैं। पाचन नली में सर्वप्रथम भोजन में मिलने वाला एंजाइम कौन सा है? तो पाचन नली में सर्वप्रथम जो एंजाइम मिलता है यानी कि आपका जो मुंह होता है, यहाँ से लार में जो एंजाइम पाया जाता है, लार में जो एंजाइम पाया जाता है लाइसोजाइम, वही सबसे पहला एंजाइम होता है जो कि पाचन नली में मिलता है। भोजन का जो पाचन होता है वो मुंह में से शुरू हो जाता है, लार में से जो एंजाइम निकलते हैं वो स्टार्च का पाचन करना शुरू कर देते हैं। शरीर में पानी का अवशोषण कहाँ होता है? तो शरीर में पानी का अवशोषण बड़ी आंत में होता है। ठीक है, जीवधारियों में ऊर्जा मुद्रा का नाम लिखिए। ऊर्जा मुद्रा का अर्थ ये होता है जैसे हमारी करेंसी चलती है इसको हम रुपया पैसा कहते हैं, उसी प्रकार जीवधारियों में जो ऊर्जा मिलती है उस ऊर्जा की करेंसी क्या है? उस ऊर्जा की करेंसी को हम क्या कहेंगे? ए टी पी यानी एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वर्णक का नाम लिखो जो प्रकाश को अवशोषित करता है। तो वर्णक कौन सा होता है जो प्रकाश को अवशोषित करता है? क्लोरोफिल। ठीक है, क्लोरोफिल जो होता है वह प्रकाश का अवशोषण करता है। आगे बढ़ते हैं। यकृत अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करता है, ना आपको सत्य सत्य बताना है। तो ये जो यकृत होता है यह अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करता है, जो लीवर होता है आपका, तो ये बिल्कुल सत्य है, हम यहाँ पर लिखेंगे सत्य। अगला है, धमनियों की दीवारें शिराओं से पतली होती है। तो ये असत्य है क्योंकि जो धमनियाँ हैं उनमें रक्त ज़्यादा दबाव के साथ बहता है, इसलिए उनकी जो भित्तियाँ होती है, जो उनकी दीवारें होती है वो मोटी होती है। ठीक है, आगे बढ़िए। क्वेश्चन है आपका चौबीसवां, प्लेटलेट से रक्त का थक्का जमने में सहायता करती है। तो ये सत्य है बिल्कुल, प्लेटलेट्स जो होती है वो रक्त का थक्का जमाती है। प्रश्न पच्चीसवां है, क्षुद्रांत के आंतरिक स्तर पर अनेक उंगली जैसे प्रवर्ध होते हैं जिन्हें दीर्घरोम कहते हैं। ये असत्य है क्योंकि क्षुद्रांत पर नहीं होते हैं, वो वृद्धांत पर होते हैं, बड़ी आंत के ऊपर होते हैं, तो इसे हम क्या कहेंगे? असत्य।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा जो लास्ट क्वेश्चन है, स्वपोषी पोषण में दूसरे जीवों द्वारा तैयार किए जटिल पदार्थों का अंतर्ग्रहण होता है। तो ये असत्य है, क्योंकि स्वपोषी पोषण में क्या होता है कि पौधे स्वयं ही अपना भोजन बनाते हैं, वो दूसरों के ऊपर निर्भर नहीं रहते हैं, तो इसे हम असत्य कहते हैं। तो फ्रेंड्स, आई होप आपको पूरे क्वेश्चंस के आंसर आसानी से समझ में आ गए होंगे। और आपको जो साइंस में जो भी क्वेरीज है इस पार्ट से संबंधित, इस वीडियो से संबंधित, वो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको आगे नई अपडेट्स मिलती रहें। धन्यवाद, जय हिंद।